हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Education Lover Bipin में आपका स्वागत है। मैं हूं बिपिन कुमार। इस वीडियो में हम लोग ssc gd के ऑफिशियल पेपर का अध्ययन करेंगे। यह जीके का पेपर है, यानी इसमें कुल हम लोग 25 प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। आज का जो सेट होगा वह सेट नंबर 10वां होगा, यानी इससे पहले हम लोग 9 सेट का अध्ययन कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट से आप जाके देख सकते हैं। इसके अलावे रीजनिंग का भी वीडियो आ रही है। और एक बात आप सभी को कहना चाहता हूं कि रीजनिंग का वीडियो कुछ दिन अभी नहीं आएगा। कारण यह है कि जो स्क्रीन टच पेन था वो थोड़ा गड़बड़ पकड़ा गया, तो हम दूसरे मंगा रहे हैं, तो 2-4 दिन में तब तक आती है, तब तक हम लोग हिंदी और इंग्लिश के प्रश्नों को जारी रखेंगे। अभी थोड़ा रीजनिंग के जो वीडियो आएगी उसमें विलम्ब होगा। तो चलिए आज का पहला प्रश्न स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग 25 प्रश्न का ही अध्ययन क्यों करेंगे, जबकि हम लोग 50 प्रश्नों का पिछले सेट में अध्ययन करते थे। इसका रीज़न यह है कि आज हम कुछ नया करने वाले थे, कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे थे आप ही लोग के लिए, कि ताकि आपको अधिक से अधिक कंटेंट प्रदान कर सकें और आप अधिक से अधिक चीज़ों को समझ सकें। तो इसीलिए कुछ अधिक मेहनत कर रहे थे, इसी वजह से थोड़ा लेट हो गया और आज 25 ही प्रश्न करेंगे। लेकिन 25 प्रश्न करेंगे इसके साथ एक्सप्लेनेशन के साथ। पहले तो हम लोग सिर्फ क्वेश्चन पढ़ते थे, उसके बाद आगे बढ़ जाते थे, लेकिन अब एक्सप्लेनेशन भी होगा, इसके साथ आपको पीडीएफ भी मिलेगा। आप पीडीएफ अगर वीडियो नहीं देखते हैं तो कोई बात नहीं, पीडीएफ से भी आप पढ़ सकते हैं, इतना कंटेंट मिल जाएगा आपको पीडीएफ में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और वीडियो के शुरुआत से आप अच्छी तरह से देखिए, उसके बाद धीरे-धीरे पता चल जाएगा कि इसमें क्या चीज़ नया होने वाला है। तो आज का पहला प्रश्न है, बंगाल किसके नेतृत्व में धीरे-धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया? बंगाल किसके नेतृत्व में धीरे-धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया? तो इसका सही जवाब है, आप देख रहे हैं मुर्शिद कुली खां। तो मुर्शिद कुली खां कौन थे इसके बारे में आप कैसे जानिएगा? तो इसके लिए आपको एक यही नया चीज़ किए हैं कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये पीला सा आइकॉन दिख रहा है, इस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो देखिए आप इसके बारे में पूरी तरह जानकारी ले लेंगे और यह पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो Education Lover Bipin Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से पीडीएफ इस प्रकार के डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ डाउनलोड करने से पहले आपको एक काम करना होगा, एडोब एक्रोबेट पीडीएफ जो रीडर होता है उसको अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना होगा, तब आप इस प्रकार के चीज़ों को देख सकते हैं। तो देखिए मुर्शिद कुली खां के बारे में जान लीजिए थोड़ा। मुर्शिद कुली खां, जिन्हें मोहम्मद हादी के नाम से भी जाना जाता है और सूर्य नारायण मिश्रा उनका पहला नाम था, के रूप में जन्मे बंगाल के पहले नवाब थे, जिन्होंने सत्रह सौ सत्ताईस तक सेवा की। डेक्कन पठार में एक हिंदू का जन्म। 1670 मुर्शिद कुली खां को मुगल महान हाजी सफ़ी ने खरीदा था। तो ये सारे जो तथ्य होता है विकीपीडिया से लिया गया है, तो ये इसमें गलती होने की चांस बहुत ही कम होता है। और मुर्शिद कुली खां का जन्म 1660 ईस्वी में होता था, हुआ, और उसके बाद मृत्यु उसका 30 जून सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में मुर्शिदाबाद में हुआ। इसके बाद आगे आप पीडीएफ में पढ़ लीजिएगा, उतना ज़्यादा हम एक्सप्लेन करेंगे तो वीडियो थोड़ा लंबी हो जाएगी। तो अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है H I V. H I V एक विषाणु है जो शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली पर हमला करता है। एच I we का पूर्ण रूप क्या होता है? तो एच I we का पूर्ण रूप होता है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। तो एच I we क्या है इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए। H I V human immunodeficiency human immunodeficiency virus एक लेंटी वायरस है जो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम का कारण बनता है, जो मनुष्य, मनुष्यों में एक अवस्था है जिसमें प्रतिरक्षा तंत्र विफल होने लगता है और इसके परिणाम स्वरूप ऐसे अवसरवादी संक्रमण हो जाते हैं जिनसे मृत्यु का खतरा हो जाता है। तो जैसे आप जान लिए कि एच I we विषाणु के द्वारा होता है, ये विषाणु जनित रोग है। तो अब विषाणु जनित रोग कौन-कौन से हैं उसके बारे में भी जानना जरूरी होता है, क्योंकि एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए इसके लिए एक ट्रिक है, आप यहाँ देख सकते हैं। ए चाचा इन्हें डांटो खरे गाल पर छापो, ए डाटा ए चाचा इन्हें डांटो खरे गाल पे छापो। तो इसका आप डिस्क्राइब कीजिए। देखिए ये सारे जो, जो भी रोग हैं ये विषाणु जनित रोग हैं। ए से एड्स हुआ, चेचक, influenza, influenza, herpes, dengue, trachoma, खसरा, रेबीज, गलसुआ, पीलिया, छोटी माता और पोलियो। तो ये सभी वायरस जनित रोग हैं। तो इसे भी याद रखना है ट्रिक के माध्यम से। तो आप पीडीएफ डाउनलोड कीजिएगा तो उसे एक दो बार पढ़िएगा तो आपको याद हो जाएगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगले प्रश्न जाने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो के बारे में जानकारी देने की लास्ट में कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से किसे ओलंपिक खेलों में पदक प्राप्त करने वाले पहले भारतीय मुक्केबाज होने का गौरव प्राप्त है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विजेंद्र सिंह। निम्नलिखित में से किसे ओलंपिक खेलों में पदक प्राप्त करने वाले पहले भारतीय मुक्केबाज होने का गौरव प्राप्त है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विजेंद्र सिंह। विजेंद्र सिंह का संबंध किससे है? मुक्केबाजी से है। अब आता है ई ओलंपिक खेल। तो ओलंपिक खेल से संबंधित कुछ जानकारी जान लेते हैं। तो ओलंपिक खेल के बारे में आपको जानना जरूरी होता है। ओलंपिक खेल के इतिहास के बारे में सबसे पहले जानते हैं तो ओलंपिक खेल का शुभारंभ हुआ था सत्रह सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में और पूर्व ग्रीक भगवान जियूस के सम्मान में आयोजित किए गए थे। पहले आधुनिक ओलंपिक खेल एथेंस ग्रीस में अठारह सौ छियानवे में आयोजित किए गए थे। ये खेल ओलंपिया शहर में आयोजित किए जाते थे, इसलिए इनका नाम ओलंपिक खेल पड़ा। पियरे डी कुबर्तिन को आधुनिक ओलंपिक खेल का जनक माना जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में पियरे डी कुबर्तिन ने की थी। इसका मुख्यालय है लुसाने, स्विट्जरलैंड में। ओलंपिक खेलों का आदर्श वाक्य है सीटीएस, अल्टियस, फोर्टियस। ओलंपिक प्रतीक पर पांच वलय पांच रंग रंगों के होते हैं, लाल, नीला, हरा, पीला और काला। ये वलय पांच महाद्वीपों का प्रतिनिधित्व करते हैं। उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका को एक महाद्वीप माना गया है। ओलंपिक ध्वज सबसे पहले एंटवर्प, बेल्जियम में 1920 में ओलंपिक खेलों के दौरान फहराया गया था। ओलंपिक ध्वज की बनावट में एक सफ़ेद पृष्ठभूमि पर ओलंपिक प्रतीक है। ओलंपिक शपथ पियरे डी कुबर्तिन द्वारा लिखा गया है। एक एथलीट उद्घाटन समारोह में सभी एथलीटों की ओर से शपथ को पढ़ता है। ओलंपिक शपथ को पहली बार 1920 के ओलंपिक खेलों में एक बेल्जियम तलवारबाज विक्टर वोइंग ने पढ़ा था। पहले ओलंपिक समारोह में लंदन में 1908 के ओलंपिक खेलों के दौरान आयोजित किए गए थे। उद्घाटन समारोह में एथलीटों का नेतृत्व हमेशा यूनानी टीम ही करती है। इसके पीछे मेजबान देश की भाषा की वर्णमाला के क्रमानुसार अन्य सभी टीमें चलती हैं। अंतिम टीम हमेशा मेजबान देश की टीम होती है।
ओलंपिक खेल 1916, 40 और 1944 में दो विश्व युद्धों के कारण आयोजित नहीं किए गए थे। महिलाओं ने पहली बार 1900 में पेरिस ओलंपिक खेलों में भाग लिया था। अठारह सौ छियानवे के पहले ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल में सबसे अधिक पदक ग्रीस सैंतालीस ने जीते थे। ओलंपिक लौ पहली बार 1928 के एम्स्टर्डम ओलंपिक खेलों में प्रज्वलित की गई थी। जिन शहरों में दो बार ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किया गया था वे थे एथेंस में कब अठारह सौ छियानवे और 2004 में, पेरिस में 1900 और 1924, लॉस एंजिलस 1932 और उन्नीस सौ चौरासी। इसी तरह है कि तीन बार ओलंपिक खेल किस देश में हुआ था तो लंदन में 1908, 1948 और 2012 में। ग्रीष्म ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की अधिकतम बार मेजबानी संयुक्त राज्य अमेरिका ने की है। लॉस एंजलिस 1932 और उन्नीस सौ चौरासी, सेंट लुइस 1904 और अटलांटा उन्नीस सौ छियानवे में। एक ओलंपिक खेल के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए खेल को व्यापक रूप से कम से कम 75 देशों और चार महाद्वीप में पुरुषों द्वारा और कम से कम 40 देशों और तीन महाद्वीपों में महिलाओं द्वारा खेला जाना चाहिए। तो ये आप, आपने जाना कि ओलंपिक खेल से संबंधित बारे में। अब ओलंपिक के खेल से संबंधित जो भी प्रश्न आएंगे आपको इसी से हल हो जाएगा। तो चलिए अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। अगले प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग सर्च लाइटों में परावर्तक के रूप में किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अवतल दर्पण। सर्च लाइटों में परावर्तक के रूप में ये अवतल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है। समतल दर्पण का इस्तेमाल रूप सज्जा यानी कि ड्रेसिंग रूम में इस्तेमाल किया जाता है। उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों के साइड मिरर में किया जाता है। अवतल लेंस का प्रयोग निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किया जाता है। दर्पण कितने प्रकार के होते हैं? तो आप जान लीजिए कि दर्पण तीन प्रकार के होते हैं, समतल दर्पण, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। समतल दर्पण का पृष्ठ एकदम समतल होता है, जबकि उत्तल दर्पण का पृष्ठ जो होता है उभरा होता है और अंदर वाला भाग ये रजतित किया रहता है, सिल्वर कोटेड किया रहता है। जबकि अवतल दर्पण का अंदर की ओर धंसा रहता है और उठा हुआ भाग में रजतित किया रहता है, यानी सिल्वर कोटेड किया रहता है।
अब है अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर पाँच। आंध्र प्रदेश राज्य अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन द्वारा भारत के डैश भाषाई राज्य का गठन किया गया था। तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रथम। आंध्र प्रदेश वह राज्य था जिसका भाषाई आधार पर पहली बार गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। तो आ, राज्यों का पुनर्गठन से संबंधित आप यहाँ पर सारे तथ्य देख सकते हैं कि धर आयोग बना था, भाषाई आधार पर किस तरह से राज्यों का पुनर्गठन किया गया, उसके बाद कौन-कौन से राज्य का पुनर्गठन कब किया गया था और रा, राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में आया था। देख रहे हैं, एक मई 1960 को मराठी और गुजराती भाषाओं के बीच बम्बई राज्य का बंटवारा करके महाराष्ट्र एवं गुजरात बनाया गया था। नागा आंदोलन में उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ तिरसठ को दस सौ तिरसठ है, यहाँ उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ तिरसठ को नागालैंड का गठन किया गया था। फिर उन्नीस सौ इकहत्तर में हिमाचल प्रदेश को, तो इस तरह से आप इस, इसको देख लेना है। सिक्किम का गठन 1975 में हुआ था और उसके बाद उन्नीस सौ सतासी में मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश का गठन हुआ था। अब अगला है क्वेश्चन नंबर छः, मोटर वाहन संशोधन। देखिए ये 2019 का प्रश्न है, तो ये इसको नहीं देखना है, ये करंट अफेयर्स है तो उन्नीस। निम्नलिखित में से कौन सी नदी, निम्नलिखित में से कौन सी नदी जास्कर और लद्दाख पर्वतमालाओं के बीच बहती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सिंधु नदी। सिंधु नदी जास्कर और लद्दाख पर्वतमालाओं के बीच बहती है। तो अब नदी से संबंधित ये प्रश्न है, तो नदी के बारे में जान लेते हैं। देखिए नदी, भारत की प्रमुख नदियां, उनकी उद्गम स्थल और नदी तंत्र। भारत में बहुत सी नदियां हैं। भारत में नदियों का महत्व ऋग्वैदिक काल से ही है। तो इस तरह से यहाँ सारा कुछ दिया हुआ है, तो आप पढ़ लीजिएगा। तो नदियाँ कितने प्रकार के, एक हिमालयी नदियाँ होती हैं और एक प्रायद्वीपीय नदियाँ आती हैं। हिमालयीय नदियाँ की विशेषता यह होती है कि उसमें सालों भर पानी रहता है और हिमालय नदियाँ अक्सर बाढ़ का कारण होती है, जबकि प्रायद्वीपीय नदी होती हैं वो बूढ़ी नदी होती है, वो उसमें वर्षा के ही समय में पानी आता है, अन्यथा जब बारिश नहीं होती है तो वह सूखने की कगार पर होती है और बहुत से नदियाँ वर्षा जब नहीं होती है तो सूख भी जाती है। अगला है अशोक के कंधार अभिलेखों की खोज किस वर्ष में की गई थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में। अशोक के कंधार अभिलेखों की खोज उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में की गई थी। अब देखिए अशोक सम्राट अशोक के संबंधित यहाँ पर सब सारे कुछ दिया हुआ है। तो इसका अशोक का जन्म कब हुआ था, और उसके देखिए अशोक के पूरा नाम था अशोक बिंदुसार मौर्य और ये मौर्य वंश से संबंधित थे। अशोक का पिता का नाम था बिंदुसार। तो आपको देख लेना है, पीडीएफ में आप सब कुछ एक बार पढ़ लीजिएगा तो ध्यान हो जाएगा। यह 2020 का करंट अफेयर्स क्या है? 2020 में रूस द्वारा आयोजित बारहवें ब्रिक्स ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की विषय वस्तु क्या थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा वैश्विक स्थिरता, साझा सुरक्षा और अभिनव प्रगति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने कोलकाता के खुदीराम अनुशीलन केंद्र में वरिष्ठ महिला राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप के पैंतीसवें संस्करण की चौंसठ के जी श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता? तो इसका सही जवाब हो जाएगा राखी हलदर। मीराबाई चानू और डैश ने 2021 में टोक्यो में आयोजित ओलंपिक गेम्स में रजत पदक जीते। तो इसका सही जवाब हो जाएगा रवि कुमार दहिया। रवि कुमार दहिया और मीराबाई चानू टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक जीता था। तो यहाँ टोक्यो पैरालंपिक से संबंधित यहाँ पर सारा चीज़ मिल जाएगा। ये हालांकि ओलंपिक से संबंधित है रवि कुमार दहिया और मीराबाई चानू, लेकिन भूल से हम यहाँ पैरालंपिक टाइप हो गया तो कोई बात नहीं, इसको पढ़ लेना है क्योंकि पैरालंपिक से भी प्रश्न पूछे ही जाते हैं। तो अभी शुरुआत है, थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है, धीरे धीरे अगले दिन से हम अच्छी तरह से आपको समय पर सब कुछ प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि आज पहले दिन है तो सर्च करने खोजने में समय लग गया है। हिमालय पर्वत की सुदूर उत्तरी पर्वतमाला को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा महा हिमालय। तो हिमालय एक बलित पर्वत है और हिमालय में सबसे ऊंची वाले जो भाग होता है काराकोरम हिमालय में है। तो हिमालय से संबंधित यहाँ सारे कुछ दिया हुआ है, तो एक बार देख लेना है आपको। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने हैदराबाद की चार मीनार का निर्माण करवाया था? तो हैदराबाद की चार मीनार का निर्माण कुली कुतुब शाह के द्वारा करवाया गया था और यह कहाँ है? हैदराबाद में है। और यह किस नदी के किनारे है? मूसी नदी के किनारे है हैदराबाद। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चार मीनार से संबंधित सारे फैक्ट्स यहाँ पर अवेलेबल कराया गया है। आगे है 1965 में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो 1965 में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले प्रथम व्यक्ति थे जी शंकर कुरूप। तो ज्ञानपीठ से संबंधित सारे चीज़ अवेलेबल कराना था, तो अगले दिन से हम टोटल 25 में 25 प्रश्नों के सारे फैक्ट्स आपको पीडीएफ में अवेलेबल करा देंगे, साथ में डिस्क्राइब भी थोड़ा-थोड़ा कर देंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज अधात्विक खनिजों की श्रेणी में नहीं आता है? तो अधात्विक खनिजों की श्रेणी में बॉक्साइट नहीं आता है। ये बॉक्साइट एल्युमिनियम का खनिज है, ये धात्विक खनिज है, जबकि अभ्रक, लाइमस्टोन और जिप्सम ये अधात्विक खनिज के अंतर्गत आते हैं। इक्विटॉक्स स्मॉल फाइनेंस बैंक का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस शहर में है? तो ये है चेन्नई में। इक्विटॉक्स स्मॉल फाइनेंस बैंक का मुख्यालय कहाँ है? चेन्नई में। 27 अक्टूबर 2020 को आयोजित विश्व डैश विरासत दिवस की विषय वस्तु your window to the world थी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दृश्य श्रव्य। निम्नलिखित में से किसने मांडू को अपनी राजधानी बनाया? तो मांडू को अपनी राजधानी बनाया था होशंग शाह। और मांडू कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। एक प्रश्न आता है कि मांडू की रानी रूपमती का संबंध किससे है? तो मांडू की रानी रूपमती का संबंध बाज बहादुर से है, ये याद रखना आपको। ये 2020-21 का करंट अफेयर्स है। जेम्स मिल ने अपनी पुस्तक the history of British India में भारतीय इतिहास को तीन कालखंडों में विभाजित किया था। निम्नलिखित में से कौन सा उनमें शामिल नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ईसाई उनमें शामिल नहीं है। महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को नमक आंदोलन की शुरुआत कहाँ से की? तो इसका सही जवाब हो जाएगा साबरमती आश्रम से। महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को नमक आंदोलन की शुरुआत की थी। 12 मार्च 1930 को यह 24 दिन तक चला था और कब समाप्त हुआ था? 6 अप्रैल 1930 को यह समाप्त हुआ था, 6 अप्रैल 1930 को। अगला प्रश्न है, पानी से बने अम्लीय और क्षारीय विलयन विद्युत का चालन करते हैं क्योंकि वे क्रमशः डैश और हाइड्रोक्साइड आयन उत्पन्न करते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा हाइड्रोजन और हाइड्रोक्साइड, यानी हाइड्रोजन और हाइड्रोक्साइड आयन उत्पन्न करते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तेईस, निम्नलिखित में से किन देशों ने दक्षिणी चीन और इंडो पैसिफिक क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव का मुकाबला करने के लिए एक प्रयास के रूप में 17 नवंबर उन्नीस सौ दो हज़ार बीस को ऐतिहासिक रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया और जापान।
अगला प्रश्न है, भारतीय आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार भारत की कुल प्रत्यक्ष विदेशी निवेश अंतर्वाह सेवा क्षेत्र का योगदान लगभग कितना है? तो दो तिहाई है। अब है अंतिम प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे सितंबर 2020 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा भारत के लिए क्षेत्रीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो इसका सही जवाब हो जाएगा खुशी चिंता लिया। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और अपना राय ज़रूर दीजिए इस वीडियो के बारे में, और इसमें क्या सुधार किया जाता है ये भी राय ज़रूर दीजिए। और एक बात आपसे पूछना है कि आप किस किस स्टेट से आप हमें देख रहे हैं, समझ रहे हैं, ज़रूर बताइए अपने कमेंट में, ताकि हमें पता चले कि आप कहाँ से हैं, हमसे जुड़े हुए। और हमारा फैमिली छोटा ही फैमिली है, कोई दिक्कत नहीं है, एक दिन धीरे-धीरे बड़ा होगा और हम लोग सफल ज़रूर होंगे। तो आप लोग मेहनत करते रहिए और हमारा सपोर्ट हमेशा रहेगा। तो बताइए अपना नाम और आप किस स्टेट से हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद, मुझे खुशी होगी। और वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।